आपका स्वागत करता हूँ हम देख रहे हैं कप्छा छठवी दिज्ञान और आज हम इसका इकाई पढ़ने वाले हैं हम लोग चेहुदा इकाई और इसका नाम है रेसों से वस्त्र तक पादा प्रेसे रेसों से वस्त्र तक जो भी हम लोग कपड़ा जो पहनते हैं जिसे वस्त्र कहते हैं इसका निर्मार रेसों से होता है और जनरली हम उनमें पादा प्रेसे का प्रयोग करते हैं तो इसी से रिलेटेड हम क्या करने वाले हैं इसी काई में क्या करने वाले हैं पढ़ाई करने वाले हैं ठीक हैं चलिए तो हम जो है चलते हैं अपने थेवरी की ओर आप जानते हैं बोल रहे हैं क्या करते हैं आप जानते हैं आपको बोल रहा है कि आपको पता है कि प्राचीन काल में प्राचीन काल मतलब पुराने समय में लोग अपने सरीर को गर्मी बारिस तथा ठंड से बचाने के लिए ब्रिक्षों की छाल बड़ी बड़ी पत्तियां अथ्वा जन्तूओं के चमड़े का क्या करते थे उपयोग करते थे जैसे अगर हम आदी मानों की बात करें यह पहले की बात है तो आदी मानों क्या करते थे उस समय अपने जो सरीर है उस सरीर को क्योंकि उस समय कपड़ा नहीं था पुराने समय में कपड़ा नहीं था कपड़ा के विसकार नहीं हुआ था या कपड़ों के बारे में उस समय रहने वाले जो बेक्ती थे या जो जीव थे उनको जो है कपड़े के बारे में कोई जानक प्राप्त करते थे अगर छाल नहीं पाते थे तो हम लोग क्या करते थे उस समय जो तो यह आपको पत्तियां होती थि उसका उपयोग करते थे और उखनी की दिन में अलग कपड़ा थंडी की दिन में अलग कपड़ा हनव पहनते हैं तो वैसे पुराने प्राचीन समय में आदी माना उकाल के समय में एस सब चीज नहीं हुआ करते थे तो उस समय ठंडे से बचने के लिए जो है आपका गर्मी के लिए या बारिश से बचने के लिए अब रिक्षों की छाल था मतला पेंड पौधों की छाल का पतियों का जनत्वों के जो खाल है उनकर क्या करते थे ओलोग उपव्योग करते थे धीरे धीरे उन्होंने घास तथा पतली-पतली ठहनियों को भून कर चटाईयां ठोकरियां बनाना आरम किया अब धीरे-धीरे उनमें विकास होता गया, आदी मानों में क्या होता है गया, धीरे-धीरे विकास होता है गया, हना उनको नए-ने सीख, सीखने को मिला, तो फिर उन्होंने क्या करना ही श्टार्ट किया, जो उस समय जो घास हुआ करते थे, उसके लाओ पतली-पतली जो टहन उन्होंने क्या बनाना इस डillar किया जिन्हें बून कर उन्होंने बनाना इसको बेकास किया मतब सुरू में हमको ऐस सब के जानकारी नहीं था धीरे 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 क्या हुआ उन्होंने टोकरियां बनाना सिखा टहनियां से टोकरियां बनाना सिखा चटाई बनाने सिखा और फिर उस समय जो भी हमारा जंतों के बाल हुआ करते थे उन हुआ करते थे उनको एट करके फिर धीरे धीरे उन्होंने वस्त्र बनाना क्या किया तैयार किया उस समय उन लोगों को सिलाई करना नहीं आता था ये इन ही वस्त्रों को क्या करते थे शरीर में क्या करते थे धारन करते थे जिनको एट कर या जिस प्रकार से है उसको उसी प्रकार से वो धारन कर लेते थेjen तो ये तो हो गया पूराणी बाते 5 नहीं समय वस्त्र नहीं हुआ करता था कपड़े की जो है कि रिसोे जुब सकते हैं जैसे ही एं निटा खड़े थे तो ये पुराणी बाते हो गया अब देख रहा है वस्त्र में बिभीदता वस्त्र में बिभीदता मतलब क्या होता है हम कई प्रकार के क्या परते हैं कपड़े जो पहनते होते हैं दरह तरह के जो डिजाइन के जो कपड़े पहनते हैं वही हमारा क्या कहलाता है आपको बोल रहा है सोचिए क्या जो छटवी कलास के बच्चे पढ़ रहे हैं उनको ये बोल रहा है कि हम जो कपड़ा पहनते हैं क्या सभी कपड़ा या हम घर में जो भी कपड़ा यूज करते हैं क्या सभी कपड़ा एक ही प्रकार के धागे से बने होते हैं नई सभी कपड़ा एक ही प्रकार के धागे से नह गलग प्रकार के धागे से क्या होते हैं बने होते हैं वही अर्थाद उसमें विविदता पाई जाती है आईए हम उसी को जानने का प्रयास करते हैं कि आप ग्यों घर में कपड़ा पहनते हैं क्या वो कपड़ा एक ही प्रकार के धागे से बना होता है या अलेग अलग प्रका वन क्या है तो देखते हैं इसके लिए हम लोग क्या लेते हैं आवस्यक समागरी लेना पड़ेगा सबसे पहले बिभीन प्रकार के जो कपड़े के जो करतने हैं उनको देखना पड़ेगा लेबल करने के लिए पेन की ज़रत पड़ेगी आसपास किसी दरजी के दुकान में आप जाईए और सिलाई के बाद में बचे हुए कपड़ाओं के जो करतने हैं छोटे छोटे टुकड़ा है उनको क्या कीजिए आप एकत्र कीजिए जैसे जो सिलाई वाला जो टेलर होता है जो कपड़ा सीने के बाद जो छोटा छोटा टुकड़ा के हो जाता है बच जाता है आप उनको वहाँ पर जाईए और वहाँ पर जा करके उनको क्या कीजिए आप एकत्र कीजिए बोल रहा है और प्रतेक जो करतन है प्रतेक जो तुक अब क्या कि या दरजी ता से टेलर की सहायता से उन कपड़ों से उन कर्तन पर सूती रिस्मी का लेबल लगाई है आप दरजी से पूछें कि यह वाला कपड़ा कौम सा है फिर वो बताए detecting है सूती कपड़ा लिखें वो बोलेगा यह रस्मी कपड़ा है उनी कपड़ा है या संसलेसी तवाला कपड़ा है तो आप क्या करते जाएए उसमें लेबल लगाते जाएए और कपड़े के जो भी करतर हैं उनको ध्यान से देखिए क्या आप कपड़े की बनावाट देख रहे हैं तो आपको क्या बोला पहले क्रियाकलाप में आपको कहा जाना है, दरजी के यहां जाना है, दरजी जो है वो जो छोटे-छोटे टुकड़ों में जो कपड़ा काटे रहते हैं, सीले के बाद जो बचा रहता है उनको आप वहां से उनको मंगे और उनकपड़ा को छूचू के क्या कीजिए, देखे और देखने के पस यह कीजिए कि कौन से कप्ड़ा किस प्रकार का है, क्योंकि छूने में सभी कप्ड आपको अलग-अलग महसूस होता है, तो आप दरजी की सहयता से, टेलर की सहयता से उन कपड़ों की जो भी स्थिती है उसके बारे में पुछे, और उन कपड़ों को फिर क् बुनावट कैसा हुआ है, उस कपड़ों में वो बुना कैसे गया है, किस प्रकार से बुना गया है, उनको भी आप वहाँ पर क्या कीजिए, देखे बोल रहे हैं, तो चलिए कपड़ों की बुनावट कैसे होती है, ओ हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं, पहले इस्तिती में हमने देखा कि कपड़ा कौन कौन से प्रकार का हो सकता है, तो सूती हो सकता है, उसके अलावा आपका क्या हो सकता है, आपका रेसमी हो सकता है, उनी हो सकता है, कई प्रकार के संसलेसित वाला कपड़ा हो सकता है, चलिए, आपने पहले आप कपड़ा का वेराइटी पढ़ आगे हम लोग देखेंगे क्रिया कलाप 2 में इसमें क्या वह रहा है आवस्यक समागरी फीर से लेंगे आपको करके देखने के लिए आपको लेना है सूती के कपड़े का जो करतन है मतब तुकड़ा है उसको और सूई लेंगे और सूती की कपड़ों की करतन लीजे और इसके स सहयता से या पीन की सहयता से एक धीला धागा खीच कर बाहर निकाल लिजे आपको क्या बोर रहे है मालो ये सूती कपड़ा इस प्रकार से क्या हुआ है बुना है इस प्रकार से क्या गया है बुना गया है तो आप क्या कीजे बोर रहे हैं उसको पहले तो आप सूती कपड़ा ऐसे करके निकाल लिजे हना हमने देखा कि धागों को एक ब्यवस्थित क्रम में हना क्या करने पर ब्यवस्थित क्रम में करने से वस्त्र क्या होता है आपका बनता है तो यहां पर आप देखेंगे यह हमारा जैसी हम लोग क्या करते हैं बाहा निकलते हैं दूसरा भी बाहा न सब्सक्राइब कि जो धागा होता है वो एक निस्थित करम में ये बेवस्थित करम में क्या होता है हमारा बेवस्थित हो करे कि किसका निर्मार करता है वस्त रका निर्मार करता है कपड़े का निर्मार करता है तो यह जैसे हम लोग कपड़ा पहने हैं आप जो कपड़ा पहने हैं तो उस कप आपका निर्मार होता है तो इसको आप लिख सकते हैं कि धागे के निश्चित क्रम में धागे के यहाँ पर लिख सकते हैं निश्चित क्रम में बेवस्थित होने से ही निश्चित क्रम बेवस्थित होने पर ही वस्तर का निर्मार होता है वस्त्र का निर्माण होता है, तो यहाँ पर लिख सकते हैं, वस्त्र का निर्माण होता है, तो ऐसा आप लिख सकते हैं, तो यहाँ से आपने यही सीखा कि हमने देखा कि धागे को अगर ब्यवस्तित करम में क्या कर दिया जाए, ब्यवस्तित कर दिया जाए, तब जाकर कि क् क्या होता है आपका निर्माड होता है धागे का निर्माड होता है तो लिग दिया धागे के निश्चित करम में बेवसीत होने पर ही वस्त्रक क्या होता है आपका निर्माड होता है तो यह आपने शिक गया आप जैसे आप यहाँ पर देखे यह हमारा करतन है जहां आप टेलर करते हैं इस प्रकार निकाल लेते हैं और इस प्रकार से बहुंक्त को लिकाते हैं तो इस तरीका य् lizardy को क्या करते हैं निकालके देख सकते हैं ये हो गया और कपड़ा कैसे हिरता ही वू बन गया तो और पड़ा में जो रिशे का सो जो भी बस्ता होता है वह ही देख लिए आप हमको देखना आ रिया मेली s sweptavic देखना है क्रिया कलाब die a रख दीजिये बोल रहा है, ठीक है, अब इसके एक सीरे को अपने अगुठे से दबाईए और दूसरे सीरे को अपने नाकुण से क्या कीजИे, खरोचिये, जैसे यह हमारा क्या हो गया, धागा हो गया, तो एक सीरे को इस प्रकार से आप अंगुठा से दबाते हैं, और एक तरब को इस प्रकार से नाखुन से क्या करते हैं, खरोचते हैं, तो खरोचने से क्या होता है, क्या आपको धागे में पतली-पतली और लड़ियां दिखाई देती है, हाँ, जब हम क्या करते हैं, धागा के एक सीरा को इस प्रकार करते हैं, और दूसरे सीरा को इस प्र धागा डालते समय आपने कई बार देखा होगा कि धागे का सीरा कुछ पतली लड़ियों में प्रिथक हो जाती है और उस समय धागे को सुई की छेद में से बहा निकालना कठीन हो जाती है धागे की यह पतली पतली लड़ियां और अधिक पती पती लड़ियों से मिलकर बनी ह होती है जीन हे रेसे के नाम से क्या की जाती है जानी जाती है आपने जैसे घर में सुई भी सुई में दो धागा करते हैं जब लगाते हैं तो आप देखें होंगे कि उस धागा को अगर हम क्या करते हैं इस प्रकार से नाखों से कर देते हैं तो उस धागा के नतरगत और भी पहुत सारी होती ही। छोटी छोटी ही धागा होती है। रहा है कि कोई भी जो धागा होता है धागा जो होता है वो एक धागा वैसे ही है ना कई छोटे छोटे जो लड़िया होती है उससे मील करके क्या होती है आपकी बनी होती है तो इसमें यहीं चीज आपको दिया गया है कि उस समय धागे को सुई में छेद में बहार निकलना कठ भाकति हैं, थागे की ये पतली पतली लणियां और अधिक पतली पतली लडियों से मील कर बनी होती हैं और वहीं लडियां आपकी क्या कहलाती हैं रेसे या तंतू कहलाती हैं क्या की जा सकती है भई बताई जा सकती है तो आपको क्या बोल रहे है कि धागे की पतली पतली लडियां और अधिक पतली पतली लडियों से मिलकर बनी होती है जीने रेसे कहते हैं ये आप क्या कर सकते हैं लेख सकते हैं ये रेसे कहां से प्राप्त होती हैं आपको ये रेसे क कहां से प्राप्त होती हैं, जो भी हम धागा देख रहे हैं, और धाके कंदर जो रेसे देख रहे हैं, तो यहाँ पर वो सकते हैं, सूती, जूट, रेसमी, उनी, वस्तरों के जो रेसे हैं, वो अनस्पतियों से, जन्तूं से क्या होती हैं, प्राप्त होती हैं, आप से फिर को और जन्तूओं से क्या होती हैं प्राप्त होती हैं इन्हें प्राकृतिक रेसा कहते हैं मतब वह रेसे जो पेड़ पाउधों से और जीव जन्तूओं से प्राप्त होती हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग प्राकृतिक रेसे कहते हैं और कापास हो गया जूट हो गया जो कि पेड़ पौधों के अंतरगत आते हैं, इनसे प्राप्त होने वाले जो रेसे होते हैं, उन्हें वनस्थपती या पादप रेसे कही जाती हैं, तो यहां से दो कोश्चन बन गया, प्राकृतिक रेसे क्या हैं, तो वनस्थपती और जन्तुओं से प्राप्त होने वाले रेसे क तो प्राकृतिक रेसे कहते हैं, कापास और जूर से प्राप्त होने वाले जो रेसे होते हैं उनको पादप रेसे के नाम से जानते हैं। पून हो गया, रेसम हो गया, वो जन्तूओं से प्राप्त होते हैं, अता ही इन्हें जन्तू रेसे के नाम से जानते हैं, तो दो कोश्चन पूछेगा, पादप रेसे क्या है, तो ऐसा रेसा जो हमको पेड़ पौधों से प्राप्त होता है, उन्हें हम पादप रेसे कहते हैं जैसे आपका वो सकते हैं जूट का पास ये सब क्या हैं पादाप्रे से हैं और वे रसे जो हमको जन्तूं से प्राप्त होता है उन्हें हम जन्तूरे से कहते हैं तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हैं पादाप्रे से क्या है तो लिख सकते हैं वह रेशा जो पेड़ पाउधों से प्राप्त होते हैं प्राप्त होते हैं उसे क्या बोलते हैं हम लोग पादप रेशे कहते हैं यह पहला और दूसरा हमारा क्या होता है हमारा जन्तु रेशे क्या होता है तो लिख सकते हैं अचा उधारन भी लिखना है जैसे यहाँ पर क्या हो गया? आपका कपास हो गया जूट हो गया यह हमारे क्यों से है? हमारे पादाप्रेसे अब जनतु रेसे किसे कहेंगे? तो जनतु रेसे का मतलब होता है वह रे से जो जीव जन्तु से प्राप्त होते हैं उसे जन्तु रे से कहते हैं जैसे उधारन में क्या लिख देंगे हम लोग यहाँ पर जैसे हम लोग लिख सकते हैं उन हो गया रे सम हो गया क्योंकि रे सम को सा कीड़ा होता है बोलते हैं वो रे सम कहां मिलता है को सा कीड़ा से तो जन्तु में आता है तो इस तरीका से आप यहाँ पर सीख गए, पादाप रेशे क्या है, जन्तू रेशे क्या है, उसके अलावा आपका प्राकृतिक रेशा इन दोनों को मिला के बोलते हैं, पादाप रेशा किसे कहते हैं, तो जन्तू से और पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले रेशे को एक साथ क्या बोलते हैं, प्राकृतिक रेशा कहते हैं, तो ये भी आप क्या कर सकते हैं, इसको बता सकते हैं, तो सबसे पहला कोश्चन, रेशे किसे कहते हैं, तो कोई भी जो धागा होता है, वो धागा और छोटी-छोटी या पतली-पतली लड़ियों से मिलकर बना होता ह और वो पतली पतली लड़िया ही क्या कहला जाता है रेसे कहलाते हैं और रेसे जो है कहां से प्राप्त होते हैं तो ये आपका पेड़ पौधों से और जीव जन्तों से प्राप्त होते हैं और पेड़ पौधों और जीव जन्तों से आपको जानना है आगे दिया है रेसमी रेसे रेसम कीट के कोकून से प्राप्त किये जाते हैं किसे प्राप्त किये जाते हैं रेसमी जो रेसम होता है वो रेसम कहां से प्राप्त होता है रेसम जो कीट होता है रेसम कीट मतलब कोसा कीड़ा जिसको बोलते है तो रेसम कीट के क कोकून से प्राप्त होते हैं। स्टब्रानों में किया जाता आज कल तो अलग बात है कि आज कल जो है आपका कित्रिम रेसा त्यार करके कपड़े बनाया जा रहा है लेकिन पहुँश समय तक या आज भी वह सकते हैं ज्यादा तर हम लोग जो कपड़ा पहनते हैं वो कपड़ा कहां से त्यार होता है हमारा प संसलेसित हन रेसा कहते हैं तो क्या वो सकते हैं वह रेसा जो मनुसियों के द्वारा रसाइनिक पदार्थों से बनाये जाते हैं ऐसे रेसा को संसलेसित रेथा कहते हैं संसलेसित रेसा कहा जाता है तो ये कोस्टन भी आपको क्या कर सकता है पूँच चपता है क्या आप कोस जिसे मनुश्य लैब में प्रयोक साला में वो सकते हैं जिसे मनुश्य प्रयोक साला में या लैब में वो सकते हैं या फेक्टरी में वो सकते हैं प्रयोक साला में विभिन प्रकार के रसानिक पदार्थों से बनाये जाता है तो वह रेशा जो मनुस्य वह रेशा जो विभिन प्रकार के रसाइनिक पदार्थ द्वारा प्रयोक साला में बनाये जाता है प्रयोक साला में क्या किया जाता है भी बनाया जाता है क्या कहलाता है मारा संसलेसित रेशा कहलाता है तो इस तरीका से वह सकते हैं कि वह रेशा जो रसाइनिक पदार्थों से क्या किया जाता है बनाया जाता है उसे हम क्या बहते हैं संसलेसित रेशा कहते हैं हाना ओके तो इस तरीका से आप बता सकते हैं जैसे टेरिलीन संसलेसित रेशा है पॉलीश्टर संसलेसित रेशा है नैलोन संसलेसित रेशा है एक्रिलीक संसलेसित रेशा के कुछ क्या है मारे उधारन है तो ये भी question आपको पूँछ सकता है कि संसलेसित रेसा किसे कहते हैं तो वह रेसा जो रसाइनिक पदार्थों के द्वारा तयार किये जाते हैं ऐसे रेसे को संसलेसित रेसा कहते हैं उधारन के लिए टेरलीन, पॉलिएस्टर, नैलोन और एक्रिलिक या ये लिख सकते हैं कि वह रेसा जो विभीन प्रकार के तरसाइनिक पदार्थों द्वारा प्रयोक साला में बनाए जाते हैं उसे संसलेसित रेसा कहते हैं उधारन के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं भई, टेरलीन, ये हमारा क्या है, संसलेसित रेसा है लायलाउन, है न, लायलाउन, कैसा रेसा है, संसलेसित रेसा है, पॉलिएश्टर, कैसा रेसा है हमारा, संसलेसित आपका, एक्रिलीन, एक्र, एक्रिलीक, यह हमारा क्या है, संसलेसित आपका रेसा है, तो इसको आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, हम विभिन प्रकार क के रितुओं में रितु आप जानते हो गर्मी सर्दी ये सब विभिन प्रकार के रितु होता है जैसे बारीस गर्मी में किस प्रकार के वस्त्र पहनते हैं ये हम आगे क्या करेंगे जानेंगे और क्यों पहनते हैं आपको ये बोल रहा है कि हम गर्मी में कौन सवस्त्र पहनते सरदी में कौन सा वर्स्त पहनते हैं यह हम लोग जानते हैं तो अलग अलग वस्त चलिए कुछ पादा प्रेसे देखेंगे आप क्या देखेंगे कुछ पादा प्रेसे ठीक है भी कुछ क्या देखेंगे हम लोग पादा प्रेसे देखने वाले हैं कुछ पादा प्रेसे देख और इनका नाम भी सम्मंधित पौधों के अंसार ही होता है। फटने से आपका धागा दिखाई देता है। पौधा होता है। आदब रेसा के रुप में प्रयोक किया जाता है सेमल आपने देखा होगा सेमल का पौधा होता है जिसको कापुक भी कहा जाता है शेमल के रेसे कापास की ही भाती कोई से ही प्राप्त होते उसमें भी पहले सेमल में क्या लगता है फूल लगता है फूल के बाद क्या लगता ह फ्ल को कोएं भी बोलते हैं और फिर वो फ्ल क्या होता है? अपका पकने लगता है और एक इस्सिति Сितिती आता है के? औसके बाद वहाँ से क्या निकलता है? आपका रूईँ क्या होता है? दिखाई देता है तो कापास और स्मा लगभग उसी प्रकार करेंदेखों पूल प्राक्रितिक इन रेसों में प्राक्रितिक एठन का भाव होता है इस करण की कताई कर धागा त्यार नहीं किया जा सकता है किन्तु इनसे रेसे रेसम के समान चमकिले और उत्तम सेरी के होते हैं और चाटाई और बीछाउना बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है तो कपास हो गया, सेमल हो गया, इनसे जो रूई प्राप्त होता है, इस रूई से आपका जो है, इनका जो एठन होता है, मतलब इनका जो धागे हैं या एठन हैं, उतना अच्छा नहीं होता है, इनमें प्राकृतिक एठन का क्या होता है, अभाव होता है, अतह कपास और सेमल जो होता है, वो चटाई बनाने में, तक्या बनाने में, बीछाउना बनाने में, मतलब हमारा जो क्या होता है, जो बैड बनाते हैं, वो सब बनाने में इसका क्या के जाता है, ज्यादा तरूपयों किया जाता है, किसका कपास और सेमल का, तो ये आपने देख लिया, आगे जूट के पौधों से प्राप्त रेसों को समाने भासा में क्या बोलते हैं टाट कहते हैं उनका जो रेसा होता है उसको टाट बोलते हैं और जूट के पौधों को नमी अत्वा गर्मी किया सकता होती है जूट का पौधा 12-15 फूट उचा होता है फूलों के मूर जाने के बाद पोधों को काट लिया जाता है और इसके तने को कई दिनों तक पानी में डाल करके गलाया जाता है और इसके फिर तने के बाहरी छाल को गल करके अलग हो जाती है और फिर सेज भाग कोमल हो जाता है और पीले रंग का चमकदार रेसे वहां से निकाला जाता है जूट से फिर बोरे दरियां गलीचे बनाएं जाते हैं काउं में देखना आपका जिसमें लाल-लाल का फल फलता है यह आपका बरसात खेत जो धान लगाते हैं कुद्दीन के पस्चाद लगा दिया जा रहता है तो इस प्रकार से लगब 12-15 फूट क्या होता है आपका यह उपर बड़ा पौधा होता है और इसमें इस प्रकार से लाल-लाल रंग का क्या होता है आपका फल खिलता है फल क्या होता है खिला होता है और ये जब क्या होता है इसका फल निकल आता है तो फिर इसके पौधा को क्या कर दिया जाता है जड़ से क्या कर दिया जाता है और काट करके इस पौधा को जो चार पान दिन के लिए पानी में क्या कर दिया जाता है इसको सडाया जाता है उसके बाद इसके उपर का जो क्या ह किया जाता है तो यह हो गया आपका तीन थो उसके बाद नारियल का रेसा जिसको कायर बोलते हैं क्या बोलते हैं जैसे उसको टाड बोलते थे वैसे इसको क्या बोलना है कायर आके आपका question में काम आएगा तो नारियल के रेसा को क्या बोलते हैं कायर बोलते हैं यह नारियल की छाल के उपर इस्तित रहता है आप देखे होंगे नारियल का उपर में क्या होता है आपका रेसा रहता है तो नारियल का जो छाल होता है उसके उपर में क्या होता है पाया जाता है और इससे गदियां बनाई जाती है रसियां बनाई जाती है तो नारियल से जो क्या होता है हमा त्यार करते हैं नई तो हम क्या करते हैं मजबूत रसी त्यार कि उससे क्या किया जाता है किया जाता है तो इस तरीका से यह चार-पांच प्रकार का क्या होता है आपका यह आपका रूई या जो है आपका धागा या जो है तंतु यहां पर देखने को मिलता है आगे हैं वस्त वस्त्र नीर्माण क्या होता है? तो सबसे पहले धागे का नीर्माण करना होता है और धागे का नीर्माण क्या कहलाता है? कताई कहलाता है तो धागे का नीर्माण करना मतब क्या होना? कताई करना तो रेसे वस्त्र के मूलिकाई है रेसा ही क्या होता है? वस्त्र का मूलिकाई होता है और रेसों से वस्त निर्माण की प्रक्रिया का प्रथम चरण कताई है प्रथम चरण क्या है कताई है तो वस्त कमूली का ही क्या होता है रेसा होता है मतलब बिना रेसा का वस्त निर्माण नहीं किया जा सकता है और और रेसों से कपड़े बनाने की जो प्रक्रिया है उसका पहला जो चरण होता है उसका हम लोग क्या बोलते हैं कताई बोलते हैं क्या बोलते हैं बही कताई आपसे question कर सकता है बताईए कपड़े के बनाने में कपड़े बनाने में पहला चरण कौन सा होता है तो कौन सा होता है हमारा कताई होता है और कताई का काम पहले हाथों से होता था पहले हमारे पस कोई मसीन वसी नहीं हुआ करता था तो पहले हाथों से करते थे इसके बाद तकली आया तकली उसके बाद चर्खे आया के अविसकार से समय और सरम दोनों की क्या हो गया बचत होने लगा तो पहले हा जय से करने में टाइम लगता था अब तकली és आयता से ईक को जब violence क्रांति क deinen के सहति ने युजारम किया और क्राप्た करना उन्हें साप करना फिर धागा बनाना और अन्त में धागौ से युजा बनाना इन सभी कारियों में अब अलग अलग तरकार का मसीन क्या करने लगा बनने लगा है और उन्हीं के द्वारा आज कल जो है क्या किया जा रहा है आपका उप्युक हुआ जा रहा है तो रेसों को धागों में बदलना ही क्या कहलाता है कताई कहलाता है जैसे मैं आपको बताया ना कि कोसा से धागा को क्या करना अलग करना ही क्या कहलाता है हमारा कताई कहलाता है तो इसी को बोल रहा है कि रेसों से धागा को क्या करना अलग करना ही कहलाता है कताई कहलाता है तो आपको बहुं सारा चीज याद रखना है ना पहला वस्त्रकमूलिकाई क्या है तो मस्त्रकमूलिकाई क्या है हम और कपड़ा बनाने का प्रथम चरण कौन कहलाता है हमारा, कताई कहलाता है, तो कताई क्या होता है, तो रेसों को धागों में बदलना, आपका क्या कहलाता है, कताई कहलाता है, और यह वस्तर निर्माण का पहला क्या है, चरण है, और इसके बाद धागा का बुनाई के लिए त्यार समझा जाता है तो आपको ये भी कोस्तन कर सकता है वस्त निर्मार का पहला चरण क्या है तो कताई है और कताई क्या होता है तो धागा से रेशा प्राप्त करना ही क्या कहलाता है आपका कताई कहलाता है इसको आपको ध्यान में रखना है यह देखो चर्खा आपको दीख रहा है इस चर्खा के द्वारा क्या किया जाता है आपको कतई वाला काम किया जाता है यह चर्खा है महातमा गांधी जी इसी पर देखते हैं आपको ठीक है तो यह हो गया अब हमको करना है बुनाई करगे से बुनाई देखना है करगे से क्या दो रंग के कागाच के सीट लगाना पड़ेगा, दो रंग के कागाच आपका अलग-अलग कागाच है उसका सीट, कैंची चाहिए, पेंसील चाहिए, और भिन रंगों के दो कागाच के सीट लीजिए, आपको दो-तीन चाहिए, दो कागाच के सीट हो गया, वर्गाकार सीट काट लें, ठीक है, क्या बोल रहे है, दोनों सीट में से 30 cm लंबा और 30 cm चयोड़ा, इस प्रकार से आप क्या कर लो, सीट काट लें, क्या कर लें, सीट काट लें, और दोनों सीट को आधा-धा मोड़ दो बोल रहें, ये सीट है मारा, इसको आधा क्या कर दोनों सीट पर चीतर 14.3k क गा चैंफार रेखा किंची why जह क्या खीचियं। रेखा इस प्रकार से आपको क्या करना है? रेखा क्हिचना है खीची गए रेखा केंव सर पहली सीट से पट्टिया चाट लीजिये और दूसरी सीट पर खीची रेखाओं को एक-एक इंच के किनारे छोड़ते हुए काटे, ध्यान, काटे, काटे, ध्यान रखें कि यह सीट चटाई का धार्ग नाचे, अब पहली सीट के पट्टियाओं को एक-एक करके, दूसरी सीट के काटाओं में क्या करते जाएं, आप जो है, बुनते जाएं, जैस यह हमारा दो सीट है, यह हमारा अलग-अलग कलर का क्या लिगिए जिये, दो सीट लीजे, बोल रहा हैं, और उसको कितना संटीमेटर लगभग? 30 सेंटीमीटर 30 सेंटीमीटर आपका लंबाई का और 30 सेंटीमीटर चावडाई क्या कर दिए इस प्रकार से क्या कर लिए काट लिजे और काट लेने के बाद किसके बाद हमारा काट लेने के बाद आपको क्या बोलना है इस प्रकार से आपको क्या बोला जा रहा है काट लें दोनों सीट को आधा मोड लीजिए बोल रहा है क्या मोड लीजिए आधा मतलब समझ रहे हैं यह पूरा आपने काटा यह आपने क्या किया पूरा इस प्रकार से पहले काट लिए 33 cm अब इसको इस प्रकार से मोड देते हैं आधा मोड दिया मतल प्रेखा खीचिए और फिर पहली सीट में से पट्टी है वो काट लीजिए, दूसरी सीट पर उसी प्रकार के रेखा खीचिए और उसको भी एकेक इंच की किनारे छोड़ते हुए काकर लें, और फिर इस यहां की सीट चटाई का धार होगी, अब पहली सीट के पट्टियां ह तो यह देखो आपने क्या कर लिया, उसको इस प्रकार से क्या कर लिया, काट लिया, और काट लेने के पस्चाद क्या करते हैं हमारा, जो पहला जो सीट बना है, उनको एक में उपर, फिर नीचे, फिर उपर, फिर नीचे, फिर उपर, फिर नीचे, फिर नीचे, फिर नीच क्या है कपड़ा है इस प्रकार से तो आपको जैसे घर में हम लोग क्या करते हैं खाट को जैसे घर में पैरेंस दो करते हैं तो यह हम लोग इस प्रकार से काट लिए ठीक है अब इसमें क्या करेंगे एक और हमारा जो कपड़ा होता है उसको भी काट लेते हैं आपका इसी प् प्रोपर नेचे、 फिर उपर फिर इसिपर फिर नीचे फिर उपर फिर उपर फिर इस प्रकार से क्या करते जाते हैं? त्यार हो जाता है ऐसे कर रखते हैं फिर एक इसका धागा फिर नीचे फिर एक धागा फिर नीचे फिर दूसरा करते हैं तो दो धागा अंदर है उसको क्या करते हैं दूसरा में दबा देते हैं पहले जैसे इधर से करते हैं तो एक धाब दब गया दूसरा उपर फिर दबा फिर उपर फिर धगब फिर उपर तो दूसरा को क्या करेंगे जो उपर है उसको नीचे फिर जो नीचे है वो उपर इस प्रकार से जब हम क्या करते जाते हैं व्यवस्सित करते जाते हैं तो आपको क्या हो जाता है उस काम को हम लोग क्या बोलते हैं बुनाई कहते हैं जैसक कि यहां पर आपको क्या दिख रहा है देखो यह दिख रहा है एक हमारा इस प्रकार का पट्टी है हमारा इस प्रकार से रेशा हो गया है यहां से तो इसमें क्या हो रहा है देखो इसका एक उपर फिर नीचे फिर उपर फिर नीचे फिर उपर इस प्रकार से हम क्या करते जात तो यह हमारा क्या होता है आपका यही बुनाई कहलाता है बुनाई कहते हैं ठीक है और आगे है क्रिया कलप 4 में दरसायं सारी धागों के दो सीटों को बून कर वस्त्र बून जाते हैं और रेसों से निर्मित धागों ही वस्त्र के मुख्याधार होता है धागे वस्तों में का सघन सरचना, सघन मतलब पास-पास है, तो इसको क्या बोलते हैं, यह थोड़ा सा दूर-दूर है, तो इसको क्या बोलते हैं, जीनी सरचना बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इसके नाम जीनी सरचना कहलते हैं, थोड़ा सा दूर-दूर है, इसलिए इसको जीनी और इसको क्या बो इस प्रकार से लंबाई और चावडाई खुआपा से गूत करके अंता हो क्या हो जाता है और धागों से वस्तर कर निर्माण करने की अनिक क्या है बिधिया है जिन में से एक प्रमुख बिधी है करगे से किसे करगे के बुनाई से भी आप क्या कर सकते हैं वस्तर बना सकते हैं करगे या तो हस्त चलित होते हैं अथो आज कल लाइन से भी क्या होते हैं ये चलते हैं और वस्तरों का निर्माण इसी विधी द्वारा क्या किया जाता है प्रयोग किया जाता है वस्त निर्माण के लिए लंबाई चावडाई दोनों से धागे लगाए जाते हैं लंबा में चवड़ाई में धागा लगाया जाता है तो कपड़ा बुनने के लिए क्या करते हैं हम लोग जो है लंबाई और चवड़ाई दोनों और धागा लगाया जाते हैं लंबाई में जो होता है उस धागा को बोलते हैं ताना मतब इस प्रकार से मालो ऐसा लंबा है लंबाई वाला जो धागा है उसको क्या बोलते हैं ताना क्या बोलते हैं उसको ताना कहा जाता है और इस प्रकार जो चावडाई में जो धागा होता है उसको बोलते हैं बाना उसको क्या बोलते हैं बाना तो एक सांथ क्या बोलते हैं ताना बाना क्या बोलता है हमारा ताना बाना तो उसको बोलते हैं ताना इसको बोलते हैं बाना तो इस प्रकार से आपका लंबाई में जो धागा हो उसको ताना और चवडाई में होगा उसको बाना कहा जाता है और इस प्रकार से इन ही धागों क फिर उपर फिर नीचे फिर उपर इस प्रकार से फसा दिया जाए सबको आपका ताना और बाना को तो आपको वस्त्र क्या हो जाता है आपका निर्माड हो जाता है तो यह आप देखे भी होंगे घर में मम्या जब घर में जब कई प्रकार की बुनाई करती हैं तो हाथ करगे क इस कार से बुनाई का काम पहले सरल हो गया है आजकल अधिकास वस्तर निर्माड करने वाले कारखनों में बिद्दुच चली था मतब लाइन से चलने वाले हाथ करगे का क्या किया जा रहा है उपयोग किया जा रहा है जिससे वस्तर को उत्पैदन ज्यादा मात्रा में किया ज रहा है और साधी बुनाई में लंबाई की और से यदि वस्तर को देखा जाए तो ताने का पहला धागा बाने के उपर रहता है ताने का पहला धागा मतलब ये ताना है और बाना के उपर फिन नीचे फिर उपर फिन नीचे फिर उपर फिन नीचे इस प्रकार से क्या होता है आपका पाया जाता है, फिर दूसरा उसके नीचे, तीसरा, फिर उपर नीचे, पूर उपर नीचे, इस प्रकार से वस्त रखा क्या होता है, आपका निर्माड होता है, तो यहाँ पर एक चीज़ हम देखताना क्या है और बाना क्या है, आगे है सरलाईयों की से बुनाई, सरल तकून क्या है विधी है आपने स्वेटर जर्सी कारडीगन बन्यान आधी वस्तर का उपयोग किया ही होगा आप घर में क्या करते होंगे भी स्वेटर तो पहनते होंगे यह पहने होंगे जर्सी पहने होंगे बन्यान पहने होंगे यह सब जो है क्या होता है हमारा नीडिंग क प्ययार किये यह अस्तर होते हैं यह सब चीज शोता है नीडेट कपड़ों में आज जाता है नीडेट जो कपड़ा होता है उस नीडेट कपड़ा में फैलने और सिकूरने कि क्या होती है आपकी छमता क्या होती है पाई जाती है ये कहीं फैल कर कहीं सिकूर कर सरीर में आसानी से क्या हो जाती है फीट हो जाती है इसलिए खेल के छेतर में खेल जो खिलाड़ी हो इसी वस्त्र को क्या करते हैं, उपयोग में लाते हैं, आईए इसे समझने के लिए कुछ रोचक क्या करते हैं, क्रिया कलाब करते हैं, और ये क्रिया कलाब कितना है, छे, पांच है, इसके लिए आपको आवस्यक समागरी लेना पड़ेगा, ये आवस्यक समागरी है, माल निटिंग की विधी से बना एक सूती कपड़ा जैसे मुझा दोनों कपड़ों को एक एक करके लंबाई और चमडाई में खीची आपने देखा होगा कि कौन ज्यादा खीचाएगा कौन सवस्त्र ज्यादा फैलता है तो नीडिंग वाला जो वस्त्र है वो क्या होता है अपने पुरानी वस्त्तिती में वापस आ जाता है अब बारी-बारी से हैंडलन से वल्हकं करके पहचान करें की रेसे वस्तर में कीस प्रकार ब्योवस्तित होते हैं OR कीस प्रकार ब्योंचीत होते हैं तो फुल्मिला के रेशव को ब्यवस्थित करने का धंग है, उनको किस प्रकार से ब्यवस्थित करें कि वो नीडिंग जैसा ब्यवहार करें, और किस प्रकार से ब्यवस्थित करें कि वो आपका सिंपल कपड़ी की तरह ब्यवहार करें, ये देखो, अगर इस प्रकार से वस् में धागे इस प्रकार से क्या होते हैं आपके ब्योस्तित होते हैं यही इस प्रकार से ब्योस्तित है वह जो हमारा क्या होता है जो वस्त्र होता है वो नीडिंग की तरह फ्लेक्सिवल की तरह क्या करता है बेभार करता है और करगे की बुनाई की विधी से त्यार किया गया वस्त्र में ताना बानों की धागे समकून पर मिलते हैं कहां पर मिलते हैं हमारे समकून पर मिलते हैं इ क्पड़ों को नतु उसमें घीचाओं नहीं रहता है वह वैसा ही रहता है फ़ंद के भीतर से फंदवा फंदे के भीतर से फंदा निकाल करके कियाजाए तो फंदों में सभी दीसाओं में फैलने की छमता होती है इसलिए जब वस्त्र लंबाई में खीचाओ पड़ता है तब फंदा कहो जाता है उपर वा नीचे फैल जाता है तथा चवडाई में सीकूर जाता है पतला हो जाता है इस प्रकार जब वस्तर पर चवडाई में खिचाव परता है तब फंदे की लंबाई कम हो जाती है और वह चवडाई में फैल जाता है निडेट कपड़ों में फैलने और सिकर्णों की सभाविक गूर रहता है जिसे ना पूचित रहती है और ये अराम दायक भी होती है ठीक तो ये आपका इस तरीका से लेशन समाप्त होता है और इसमें कुछ आपके अभियास की क्या दिये हैं हमारे प्रश्न दिये गए हैं देखते हैं कौन-कौन से अभियास के प्रश्न हैं पहला दिया है नीचे दिये गए कथनों में से सही और गलत की पाचान कर और गलत कथन को सही कर अपने copy में क्या कीजिए लिखिये बोल रहा है इसमें पहला दिया है दरियां गलीचे बनाने में मुख्यता जूट का प्रयोग किया जाता है यस दरियां हो गया गलीचे हो गया हाना यह सब बनाने में हम लोग किसका प्रयोग करते हैं भई आपका गलीचे बनाने में मुख्यता जूट का क्या किया जाता है प्रयोग किया जाता है तो यस यह हमारा क्या है सही है इसमें लिख सकते हैं कि दरियां गलीचे बनाने में मुख्यता जूट का क्या किया जाता है आपका प्रयोग किया जाता है दरी बनाते हैं लोग जूट करना दरी वरी बनाने में दरियां बनाते हैं गलीचे बनाते हैं उसमें हम किसका प्रयोग करते हैं जूट का रेसे से धागा प्राप्त किया जाता है नहीं धागा से क्या किया जाता है रेसे प्राप्त किया जाता ह तो ये कहा हमारा गलत है ना भी धागा से क्या किया जाता है रेसे पराप्त किया जाता है ना कि रेसे से धागा पराप्त किया जाता है धागा में क्या रहता है आपका रेसा रहता है भी हम लोग जश्ट क्या किया है भी पढ़े हैं पहला देखो इधर हम देखेंगे तो यहा से धागों को खीच कर ही रेशा प्राप्त किया जाता है ठीक है तो यह हम लोग उसमें क्या कर सकते हैं बता सकते हैं तो हम लोग कौन से नंबर में जा रहा है हम लोग लास्ट नंबर में ठीक है तो यह हमने यहां पर तो धागों से क्या होते हैं रेशा ठीक जूट नारियल का बाहरी आवरन से प्राप्त होता है नहीं ये हमारा क्या है गलत है ये क्या है गलत है ये भी क्या है हमारा गलत है और ये क्या है हमारा सही है क्या है सही है दरिया गलीचे बनाने मुख्यता जूट का प्रयोग किया जाता है यह सही है रेसों से धागा बनता है नहीं आप क्या लिखेंगे धागा से क्या बनता है रेसा बनता है यह आप लिखेंगे यहाँ से क्या लिखेंगे धागा से क्या बनता है रेसा बनता है ऐसे लिखेंगे धागा से क्या बनता है रेशा बनता है फिर क्या वो रहे है जूट नारियल के बहारी आवरान से प्राप्त होता है नहीं अपलिक सकते हैं जो जूट नारियल के बहारी आवरान से प्राप्त नहीं होता है बलकि जूट जो होता है पटसन जूट नारियल के बाहरी आवरन से प्राप्त होता है नहीं तो जूट नारियल के बाहरी आवरन से प्राप्त नहीं होता है बलकि एक पड़सन जो होता है उसका पौधा होता है वहाँ से क्या होता है यह प्राप्त होता है फिर घर नमबर रेसम रेसा किसी पौधों के तने से प्राप्त नहीं किया जाता है, बलकि रेसम कीट से प्राप्त किया जाता है, किसे प्राप्त किया जाता है भई, रेसम कीट से, तो लिख सकते हैं, रेसम रेसा, यहाँ पर लिख सकते हैं, रेसम, रेसम कीट से प्राप्त किया जाता है, रेसम कीट से प्राप्त किया जाता है, प्राप्त किया जाता है और ये जूट पटसन के पौधों से चालों से प्राप्त किया जाता है पौईष्टर एक प्राक्रितिक रेषा है नई तो ये आप क्या करेंगे अपने कॉपी में लिखेंगे भी कि पौईष्टर जो होता है वो प्राक्रितिक रेषा नहीं होता है बलकि कैसा होता है वो संसलेसित रेसा होता है ठीक ये हो गया आगे हमारा दिया है रिक्तिस्थानों की पूर्ति कीजिए रिक्तिस्थान की पूर्ति कीजिए वो रहे न तो पहला कायर नारियर के पेड़ से प्राप्त होता है किसे भी मारा नारियल नारियल की पेड से प्राप्त होता है रेसों को धागा में बदलना क्या कहलाता है मारा बुनाई कहलाता है तो रेसों को धागा में बलना यह ठीक है भई ठीक है यहाँ पर उसी साथ से ठीक होगा फिर हना, रेसों से धागा बनता है, हाँ, रेसों से क्या बनता है, धागा बनता है, ठीक, यह करेंगे आप, अच्छा, यह हो गया, भुनाई कहलाता है, खालिस्थान और खालिस्थान से, पादप रेसे प्राप्ट किये जाते हैं, जैसे, आपका, बोल सकते हैं, जूट हो गया, और ये पट सन हो गया, इनसे हम क्या करते हैं, पादा प्रेसे प्राप्त करते हैं, नैलाउन कैसा है, संसलेसित रेसा है, कैसा रेसा है, संसलेसित रेसा है, तो खाली स्थान भी आप क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, इनकी उत्तर दीजिये बोल रहा है, नीमे लिखीत प्रसनो होता है उस पौधा को हम क्या करते हैं फिर उसको हम क्या करते हैं दो चार-पास दिन के लिए उनके पौधा को पानी में क्या करते हैं सडाने के लिए छोड़ देते हैं और उसके बाद फिर सडने के बाद उसके बारी जो हमारे जो सीरा है मतलब बारी जो छिलका है उसको या बारी जो भाग होता है उससे हम लोग क्या करते हैं फिर रेसम को क्या करते हैं हम लोग प्राप्त करते हैं तो ये लिख सकते हैं जूट की इस प्रकार से प्राप्त किया जाता है तो जूट का जो भी या जो परसन का जो पौधा होता है उस पौधा जिसका लंबाई लगभग 12-15 फीट होता है जब उसमें फल पक जाते हैं तब जाकर के जो परसन का पौधा होता है उसको क्या किया जाता है उसको काटा जा पानी में क्या किया जाता है उसको आपका सडाया जाता है ठीक है तो लिख सकते हैं हाँ पर उत्तर एक उत्तर हम क्या लिखेंगे एक तो लिख सकते हैं जूट जूट पटसन के पौधों से प्राप्त किया जाता है इसके लिए इसके लिए पटसन के पवधों को काट कर पानी में पानी में दो तीन दीन के लिए सडाया जाता है सडाया जाता है उसके बाद उसके बाहरी छाल से रेशा प्राप्त किया जाता है यह हो गया दोसरा जूट हो गया नीटेड कपड़ों की विशिस्ता क्या है तो आप लिख सकते हैं उत्तर दो अभी जैस्ट पढ़े हैं नीटेड कपड़ों में फैलने और सिकूडने का गूण होता है या विशिस्ता होता है का विशिस्ता होता है यह हमारा हो गया दूसरा ठीके नारियल रेशे से बनने वाली दो वस्तु के नाम तो आप लिख सकते हैं उत्तर तीन नारियल रेशे से बनने वाली दो रेशे का नाम पहला एक होता है हमारा गद्धी बनता है इसमें गद्धियां गद्धियां बनते हैं और रसियां अब क्या के आजाता है इससे बनाया जाता है रसियां क्या बनाते हैं हम लोग रसियां बनाते हैं तीक रेशे से धागा बनाने की प्रक्रिया को समझाएए तो उत्तर आप चार तीक है जो भी हमारा क्या होता है जो रेशा होता है उस रेशा को पहले क्या किया जाता है मारा कताई किया जाता है और कताई से क्या बेया जाता है धागा बनाया जाता है तो रेशे से धागा बनाने का काम, इसके द्वारा किया जाता है मारा भी, का काम कताई कहलाता है, और इसके लिए चर्खे का उप्योग किया जाता है, यह हो गया और मौसम के अनुकुल वस्तर का चुनाओ की सधार पर करते हैं, तो मौसम के अनुकुल वस्तर का चुनाओ की सधार पर करते हैं, तो यह लेशन आपका क्या हो गया, समाप्त हो गया, तो आज का हम लोग क्लास यहीं पर क्या करते हैं, समाप्त करते हैं,